कॉट माइनस रूट थ्री है, कॉट रूट थ्री कितने का होता है, पाई अपॉन सिक्स का, सिक्स में से वन गया फाइव हो गया इसका आंसर। यहाँ पे माइनस वन है, cot cosec inverse minus one है, कितने का होता है, पाई अपॉन टू का, यहाँ पे माइनस लगा दिए हो गया इसका आंसर। यहाँ पे cos inverse minus one upon two है, ये कितने का होता है, पाई अपॉन थ्री, यहाँ पे थ्री में से एक गया टू हो गया इसका आंसर। तो ये बहुत ही छोटे छोटे इस तरह के trick से आसानी से हम बना सकते हैं। और भी पहले मैंने tricks बताया था, लेकिन ये उससे भी छोटा रहेगा, तो वीडियो को पूरा ध्यान से देखिए ताकि इसको अच्छे से आपको मैं समझा सकूं। तो वंदे मातरम, मैं R.P Pandey khurpati group में आप सबका स्वागत करता हूं। आज के वीडियो में हम लोग जानेंगे कि इनको एकदम शॉर्ट से शॉर्ट कैसे बना सकते हैं और साथ ही साथ किसी एक क्वेश्चन को 3 मेथड से हम लोग कैसे बनाएंगे, जिसमें tricks भी रहेगा और लॉन्ग मेथड भी रहेगा और एक मीडियम मेथड भी होगा। तो आइए वीडियो को हम लोग शुरू करते हैं। तो आइए देखते हैं। तो जैसा कि मैंने आपको पहले एक और trick का वीडियो मैंने बताया था, उसमें मैं इसको समझाया था, जिसमें मैंने आपको 3 टेबल बताए थे। तो देखिए उससे भी ज़्यादा शॉर्ट अब की मैं जो बताऊंगा ये उससे भी ज़्यादा शॉर्ट हो जाएगा। तो और हम लोग बाकी Methods भी जानेंगे कि और मेथड से कैसे बनेंगे। लेकिन जैसे कि आइए सबसे पहले हम लोग tricks के बारे में ही बात कर लेते हैं। तो आप जानते हैं कि मैंने पहले वाले वीडियो में बताया था कि अगर आपको sine inverse x, cosec inverse x या टेन इनवर्स एक्स कहीं भी आपको रूप दिखता हो तो इसका रिजल्ट जो हो जाता है वो हमारा थीटा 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 सिंपली हो जाता है। इसमें कोई दिक्कत नहीं है। प्लस वाले में किसी का बात हो उसमें कोई लफड़ा नहीं होता है। हम लोग किसका बात करें, निगेटिव वाले का। तो जब निगेटिव वाले का आता है यानी कि यहाँ पे साइन इनवर्स माइनस एक्स हो जाता है, कोसेक इनवर्स माइनस एक्स हो जाता है और टेन इनवर्स माइनस एक्स हो जाता है, वहाँ से हम लोग का प्रॉब्लम शुरू होता है। तो इसके लिए क्या कर देते हैं, minus theta minus theta minus theta, ये आंसर हो जाता है। बात करता हूँ। दूसरा मैंने उसमें कहा था कि अगर आपको कहीं कॉस इनवर्स माइनस एक्स दिख जाए, सेक इनवर्स माइनस एक्स दिख जाए या आपको कॉट इनवर्स माइनस एक्स दिख जाए, ऐसा रूप दिखे तो आप कर दीजिएगा क्या, पाई माइनस थीटा, यहाँ पे कर दीजिए पाई माइनस थीटा, यहाँ पे कर दीजिए पाई माइनस थीटा, कोई बात नहीं। लेकिन अभी हम लोग को क्या करना है कि हम लोग को पाई माइनस थीटा करने का उतना जरूरत नहीं पड़ेगा। उसमें आप लोग जाने थे कि cot inverse minus root three था, तो यहाँ पे क्या होता है root three pi upon six होता था, तो हम उसके हिसाब से आपको क्या मैंने बताया था कि पाई माइनस आप कर दीजिए, ठीक है। यही प्रोसेस है कि सिक्स पाई माइनस पाई, यहाँ पे फाइव पाई अपॉन सिक्स आएगा। पर अभी क्या करिए, आपको यहाँ वाले में, इसमें तो कोई लफड़ा नहीं है, इसमें माइनस थीटा है, सिंपल हो जाएगा। साइन को से कहीं भी कुछ दिखे इस टाइप वाला जहाँ भी दिखता है, यानी कि आपको कहीं दे दिया हो साइन इनवर्स वन अपॉन रूट, यहाँ पे minus one upon root two, इसमें नहीं सोचना है, साइन वन अपॉन रूट टू का पाई अपॉन फोर होता है, तो उसके लिए हमें माइनस में दिया है तो सिर्फ माइनस लगाने गए, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, वहाँ पे क्लियर है। अब बात आ गई इन तीनों का, जब भी कॉस इनवर्स, सेक इनवर्स और कॉट इनवर्स आपको कहीं भी दिखता है तो उसके लिए अब आपको पाई माइनस थीटा भी करने का उतना जरूरत नहीं पड़ेगा, इससे भी छोटा आप काम कर सकते हैं मन में।
ये आंसर जल्दी लाना है क्योंकि ऑब्जेक्टिव का टाइप है, एग्जाम में हम लोग को ऑब्जेक्टिव बहुत पूछता है। जैसे कि मान लीजिए यही था cos inverse minus one upon two, तो cos inverse minus one upon two सबसे पहले कितने का होता है, वन अपॉन टू पे सोचना है, तो क्या हो जाता है पाई अपॉन थ्री। तो करना आपको यह है कि पाई माइनस थीटा करने की भी जरूरत नहीं है, सीधे थ्री है ना नीचे, थ्री में से एक को माइनस करिए तो तीन में से एक गया दो, तो दो पाई बटा तीन, ये सिंपल हो गया आपका इसका रिजल्ट। उसी तरह कोई भी वैल्यू आप लेते हैं किसी भी तरह का, जैसे मान लीजिए आपको कोई भी कोई भी वैल्यू आप लेते हैं कॉस इनवर्स, कॉस इनवर्स मान लीजिए कि आपको minus one upon root two कर देना है, cos inverse minus one upon root two कर देना है, तो वन अपॉन रूट टू का क्या हो जाता है आप जानते हैं पाई अपॉन फोर, लेकिन यहाँ पे क्या है नीचे फोर है तो फोर में से वन घटा दीजिए तो थ्री पाई अपॉन फोर हो जाएगा। इस तरीके से आप किसी को भी इजी वे में बना सकते हैं, ठीक है। यानी कि क्या कर देना है, जो भी नीचे डिनोमिनेटर होगा, जो भी हर में होगा उसमें से एक घटा के अंश में आप लिख दीजिए, आपका काम आसानी से हो जाएगा। और दूसरा मान लीजिए कि अगर कोई आपको ऐसे पूछ दिया कि cos inverse minus root three upon two, cos inverse minus root three upon two, तो ये पहले cos root three upon two कितने का होता है, तो पाई अपॉन सिक्स होता है ना, कितने का होता है पाई अपॉन सिक्स, तो यहाँ पे सिक्स में से एक गया फाइव आंसर, यानी निगेटिव वाले के लिए अब यहाँ पे इनमें भी बहुत ही शॉर्ट तरीके से आप बना सकते हैं। और बाकी जैसे अभी था हम लोग का साइन इनवर्स कोसेक इनवर्स, इसमें कुछ नहीं करना है, सिर्फ माइनस थीटा कर देना है, ठीक है। पॉजिटिव है तो वह तो आप जानते हैं वहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है, सिंपली थीटा थीटा लिखते चले जाना है, उसमें कोई दिक्कत नहीं होता है, माइनस में प्रॉब्लम होता है। तो ये तो हो गया सबसे शॉर्ट trick से इन सबको बनाने का तरीका। आपको जानते हैं बिहार बोर्ड में आपको या कोई भी अभी ज़्यादातर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होते जा रहे हैं, तो ज़्यादातर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस बनाने के लिए आपको tricks मालूम होना चाहिए। अब हम लोग जानेंगे कि किसी इन एक क्वेश्चन को एक तो trick मेथड से देखेंगे, बाकी और दो मेथड से कैसे बना सकते हैं, आइए उसको हम लोग देखते हैं। एक तो हो गया हम लोग का वो trick मेथड से हो गया, दूसरा हम लोग देख लेते हैं। तो दूसरा बहुत ही सिंपल, मान लीजिए कि यही हम लोग का क्वेश्चन है जो एक नंबर है कॉट इनवर्स माइनस रूट थ्री है। तो सिंपल इसको जब हम लोग पूरा पढ़ चुके हैं, यानी कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन दिया है, जल्दी से और किसी मेथड से बनाना हो तो यहाँ पर सिंपल किए कॉट इनवर्स और यहाँ पे माइनस है तो माइनस, अब इसको लिख दिए कि कॉट के कितने का मान रूट थ्री होता है, तो ये हो जाता है कॉट पाई अपॉन सिक्स का हो जाता है। आगे बढ़े तो हम जानते हैं यहाँ पे बाहर है कॉट इनवर्स और यहाँ पे ये अभी थ्योरम तो काम करेगा नहीं, तो इस माइनस को अंदर लेके चलना होगा। तो माइनस कॉट थीटा कब हो जाता है, तो आप जानते हैं माइनस कॉट थीटा के लिए हमें करना पड़ जाएगा कॉट पाई माइनस थीटा, ये मतलब थोड़ा सा प्रोसेस से हो जाएगा ये स्टेप, ठीक है। उसके बाद अब हम क्या कर दिए, कॉट इनवर्स है, कॉट को कैंसिल भी कर सकते हैं या एक बार के लिए आप लिख के आगे बढ़ जाइए। यहाँ पे कर दिए कॉट और ये एलसीएम में होगा तो सिक्स पाई में से पाई गया तो फाइव पाई अपॉन सिक्स। उसके बाद से कॉट इनवर्स से कॉट हट गया तो क्या बच गया फाइव पाई अपॉन सिक्स, ये थ्योरम से हो गया। तो इसी प्रोसेस से आप बाकी दोनों को भी बना सकते हैं। जैसे मान लीजिए कि इसको एक को मैं बना देता हूँ कोसेक इनवर्स माइनस वन है, तो इसको हम लोग क्या कर दिए, कोसेक इनवर्स बाहर है तो कोसेक इनवर्स बाहर रहने दीजिए और माइनस है तो माइनस, और वन कितने में होता है तो कोसेक कोसेक पाई अपॉन टू का हो जाता है। इसमें आगे बढ़े तो इसमें थोड़ा सा अंतर हो जाएगा, कोसेक इनवर्स इसको कोसेक माइनस थीटा किया जा सकता है, cosec minus pi upon two, क्योंकि cosec minus theta is equal to minus theta हो जाता है, तो ये फिर फिर हो गया माइनस पाई अपॉन टू इसका आंसर। इसी तरह उसको या बाकी किसी को भी अब आप लोग इस तरह से आसानी से बना सकते हैं। और अगर पॉजिटिव वाला है तो इतना सोचना ही नहीं है। जैसे मान लीजिए कि आपको कोई भी पॉजिटिव वाला दे दिया, जैसे कि साइन इनवर्स वन दे दिया है, साइन इनवर्स वन दे दिया है, तो इसमें तो कोई टेंशन नहीं, ये मान लीजिए एक दूसरा क्वेश्चन हो गया, तो इसमें सिंपल है साइन इनवर्स और ये कितना होता है तो sine pi upon two, sine inverse sine pi upon two one हो जाता है, तो साइन इनवर्स साइन यहाँ पे सिर्फ पाई अपॉन टू हो गया, काम खत्म आंसर। तो क्या हो गया कि इस मेथड से आपको और लंबा नहीं जाना पड़ेगा, जल्दी बना सकते हैं अगर हम लोग कब यानी थ्योरम पढ़ लेते हैं तब। इसीलिए इसको 2.1 और 2.2 मतलब आपकी जो भी एक्सरसाइज है सब कंप्लीट होने के बाद इसको हम लोग अप्लाई कर सकते हैं। तो ये भी एक हमारा मेथड हो गया, सभी क्वेश्चनों को आप लोग इस पर बना सकते हैं। आइए एक और अपना मेथड देख लेते हैं, जो हम लोग का मेन मेथड जो शुरू से सीखते हैं उसको जान लेते हैं। ये वाला मेथड आप लोग सब लोग जानते हैं आसानी से, क्योंकि इसी टाइप के आप लोग बार बार बनाते हैं। कैसे कि यहाँ पे सीधे हम लोग सोल्यूशन जब शुरू करते हैं सीधे लिख दें कि माना cos inverse minus one upon two is equal to theta, इस टाइप से, और ये आपको याद आ गया होगा। आप क्या कर देना है तो सीधे cos theta is equal to हो गया माइनस वन अपॉन टू। उसके बाद यहाँ पे क्या हो गया तो माइनस तो माइनस, अब ये कितने का मान होता है तो कॉस पाई अपॉन थ्री का वैल्यू हो गया, तो कॉस पाई अपॉन थ्री हो गया। अब माइनस कॉस थीटा कैसे हटेगा तो यहाँ पे हो जाएगा cos pi minus pi upon three, cos pi minus theta से तो माइनस कॉस थीटा होता है। इसके बाद ये हो गया cos two pi upon three, left में क्या है यहाँ पे है cos theta, therefore theta is equal to two pi upon three, और ये रेंज के अंदर भी बिलोंग करता है इसलिए इसका आंसर हो गया, क्योंकि कॉस क्या होता है जीरो से पाई होता है और ये उसके अंदर आ रहा है। तो इस तरीके से आप लोग ये इस तरीके से जितने भी थे सभी याद आ गए होंगे, उसको आप सभी बना सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए कि अगर आपको दिया था sine inverse one upon root two, तो इसको भी क्या किए थीटा मान लिए, थीटा मान लिए तो इम्प्लाइज क्या करेगा कि sine theta is equal to one upon root two, और ये क्या हो गया साइन पाई अपॉन फोर। इसमें ज़्यादा लफड़ा नहीं है, लेफ्ट में साइन थीटा और इधर साइन पाई अपॉन फोर, तो theta is equal to simple pi upon four हो गया, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये हो गया आपका थर्ड मेथड, यानी कि पहले एक trick से हो गया। अगर कहीं भी एग्जाम में आपको दिया तो आप trick से जल्दी से बना लीजिए, सबसे बेस्ट तो वो है। अगर आपको दो नंबर मार्क्स दो मार्क्स में पूछ दिया है तो आप आंसर सिर्फ नहीं लिख सकते हैं, दो मार्क्स के लिए चाहिएगा तो आप सेकेंड मेथड को अप्लाई करिए, या और बेहतर आप कुछ दिखाना चाहते हैं तो आप इस थर्ड मेथड को अप्लाई करिए। अब ये चॉइस आपका है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग को ये चीज़ें अच्छे से समझ में आ गई होंगी। कोई भी दिक्कत हो तो आप कमेंट करके बता सकते हैं, और अगर आपको ये पसंद आया हो, आपको अगर ये समझ में आ गया हो अच्छे से, तो आप लोग वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिए, और नीचे आकर कमेंट में ज़रूर बता दीजिए कि हाँ मुझे समझ में आ गया, या जो भी आपको कहना है आप आगे ज़रूर बता दीजिए। तो यहाँ तक वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।